हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं chain Drive के स्पीड कैलकुलेशन के बारे में। chain Drive का इस्तेमाल किया जाता है और chain Drive में स्पीड का कैलकुलेशन कैसे करेंगे हम, इस वीडियो में मैं आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर बताऊंगा, आपको फॉर्मूला भी बताऊंगा, साथ में एग्जाम्पल के साथ बहुत ही आसान तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि आप इस chain Drive में स्पीड कैलकुलेशन कैसे करेंगे। और साथ में इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कौन सी Sprocket को ड्राइविंग Sprocket कहा जाता है और कौन से Sprocket को Driven Sprocket कहा जाता है। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, बन रहेगा वीडियो में अंत तक। जब कभी भी एक शाफ्ट से दूसरी शाफ्ट में अगर पावर ट्रांसमिट करने के लिए Sprocket और चैन का इस्तेमाल किया जाता है, ऐसे मैकेनिज्म को chain Drive कहा जाता है। तो chain Drive में आप यहाँ पर इमेज में देख सकते हैं, यहाँ पर दो Sprocket हैं जिसमें टीथ कटी हुई हैं। देखिए, ये छोटा वाला Sprocket है जिसे पिनियन Sprocket कहा गया है और इधर जो बड़ा वाला Sprocket है जिसे कि लार्जर Sprocket या फिर व्हील Sprocket कहा गया है। तो फ्रेंड्स देखिए, होता क्या है, ड्राइविंग और ड्रिवन का कॉन्सेप्ट समझते हैं। जो Sprocket पावर सोर्स से डायरेक्टली कनेक्टेड होता है, चाहे वो इंजन हो चाहे वो मोटर हो, अगर ये मोटर से डायरेक्टली कनेक्टेड है या फिर इंजन से डायरेक्टली कनेक्टेड है, यानी कि घूमने का पावर वही देगा, तो उसे कहा जाएगा ड्राइविंग Sprocket. जबकि जो दूसरा Sprocket होगा जो चैन के साथ इस, इस Sprocket के साथ कनेक्टेड रहेगा, चैन की मदद से घूमेगा, उसे कहा जाता है Driven Sprocket. तो फ्रेंड्स, यहाँ आपको ड्राइविंग और Driven Sprocket का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। जो खुद घूमता है, घूमने का पावर देता है, उसे ड्राइविंग कहा जाता है। जो दूसरे Sprocket की सहायता से चैन की मदद से घूमता है उसे ड्रिवन कहा जाता है। अब चलिए स्पीड कैलकुलेशन के बारे में बात करते हैं। स्पीड कैलकुलेशन के लिए आपको दो चीज़ों का पता होना ज़रूरी है। देखिए, सबसे पहले तो दोनों Sprocket में नंबर ऑफ टीथ कितने हैं, और दूसरी बात, किसी एक Sprocket का आपको आरपीएम पता होना चाहिए, तब आप दूसरे Sprocket का आरपीएम निकालेंगे। तो फ्रेंड्स चलिए यहाँ पर हम एक एग्जांपल ले लेते हैं। यहाँ पर हमारा जो ड्राइविंग Sprocket है, जो कि छोटा वाला Sprocket है, उसका जो आरपीएम है वो 1000 आरपीएम है। अब उसमें जो टी वन यानी कि उसका नंबर ऑफ टीथ जो है वो 10 टीथ है, उसमें 10 टीथ हैं। अब हमारा जो Driven Sprocket है यानी जो बड़ा वाला Sprocket है, उसका एन टू हमको निकालना है, यानी कि हमको उसका आरपीएम निकालना है। हमको आरपीएम नहीं मालूम है, हमको क्या मालूम है, उसमें नंबर ऑफ टीथ कितने हैं वो मालूम है। टी टू एग्जाम्पल के तौर पर लिए हैं, टी टू यहाँ पर ट्वेंटी है यानी कि बीस टीथ है उस पर। अब आ जाते हैं फॉर्मूले के ऊपर।
तो फ्रेंड्स फॉर्मूला बहुत ही सिंपल है और वो है N one T one is equal to N two T two. अब यहाँ से अगर आपको एन टू की वैल्यू निकालनी है तो टी टू को क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, यानी कि टी टू इधर नीचे आ जाएगा। तो N one T one upon T two is equal to N two. अब इस फॉर्मूले में आप वैल्यू पुट कर दीजिए। एन वन हमारा था thousand R P M, T one था ten upon T two, T two था ट्वेंटी। तो यहाँ पर एन टू जो आ रही है हमारी, एन टू की वैल्यू आ रही है फाइव हंड्रेड, यानी कि एन टू जो है वो फाइव हंड्रेड आर पी एम उसकी स्पीड है। तो जो बड़ा वाला Sprocket है वो पाँच सौ आर पी एम में घूमेगा। तो इस तरीके से आप किसी भी साइज के, किसी भी नंबर ऑफ टीथ्स के आप यहाँ पर chain Drive में स्पीड कैलकुलेशन कर पाएंगे। अगर आपका ड्राइविंग पुली कितने, ड्राइविंग Sprocket कितने आरपीएम में घूम रहा है तो Driven Sprocket कितने आरपीएम में घूमेगा, आप इस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर आपको स्पीड बढ़ाना है तो आप जो Driven Sprocket है उसका नंबर ऑफ टीथ कम कर दीजिए। अगर आपको स्पीड घटाना है तो जो Driven Sprocket है उसमें नंबर ऑफ टीथ बढ़ा दीजिए। तो इस तरीके से आप स्पीड कैलकुलेशन कर पाएंगे और चेंज कर पाएंगे अपने chain Drive में। तो दोस्तों इससे जस्ट पहले मैंने बेल्ट ड्राइव के ऊपर भी वीडियो अपलोड की थी, वो भी काफ़ी आसान है और बहुत ही सिंपल है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। ऐसे ही बहुत सारे टेक्निकल वीडियोस जो है मेरे चैनल पर अपलोडेड हैं, इंडस्ट्रियल वीडियोस भी हैं जो कि डायरेक्ट फील्ड से रिलेटेड हैं। अगर आपको एक परसेंट भी ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।